So hey guys welcome back in the new video. So guys finally हमारा बूया EVENT ओपन हो चुका है एंड इस EVENT के बारे में मैंने पहले ही आपको पूरी डिटेल्स में वीडियो बना के दे दिया, कैसे आपको मिशंस कंप्लीट करने होते हैं, कैसे आपको सब कुछ करना होता है। लेकिन फिर भी वहाँ पे बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन थे कि भाई हम ये वाला जो बूया EVENT है, बूया जो गेम है, इसे कैसे प्ले करें, how to play. वहाँ पे बहुत सारे comment आए कि भाई हम स्टार्ट गेम पे क्लिक करके हम इस गेम को कैसे प्ले करें। एंड यहाँ पे हमारा जो ये येलो वाला जो टोकन है एंड ये हमारा ये जो दूसरा टोकन है, इस दोनों टोकन को हम कैसे कलेक्ट करें, यहाँ पे बूया कैंडी टोकन कैसे कलेक्ट करें और बूया क्रोन टोकन कैसे कलेक्ट करें। एंड यहाँ पे हमें चेक इन पे एक और गेम देखने को मिल जाएगा, इस वाले EVENT को कैसे कंप्लीट करें। एंड यहाँ पे एक्सचेंज पे अगर क्लिक करते हैं तो ये तीनों टैब कैसे अनलॉक करें, यहाँ पे हमें फीमेल कॉस्ट्यूम कैसे बिल्कुल फ्री में परमानेंट मिलेगा। बहुत सारे क्वेश्चन आए, ठीक है गाइस। देखो अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देख लोगे तो आपको पूरी डिटेल्स दे दूंगा, एक एक EVENT के बारे में समझा दूंगा, सारी चीज़ें आपको समझा दूंगा, पूरा का पूरा EVENT आपको कंप्लीट करके दिखाने वाला हूँ। वीडियो के साथ बने रहना, इस वीडियो के बाद आपको कोई भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले ही मैं आपको बता दूं, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है वीडियो बनाने के लिए। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन रखा करो, ताकि हम जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करते हैं तो एग्जैक्ट वो वीडियो आप तक पहुंच जाती है, ठीक है। तो चलो यार वीडियो को स्टार्ट करेंगे। गाइस देखो इस EVENT में आपको दो टोकन कलेक्ट करने की ज़रूरत है। सबसे पहला टोकन यहाँ पे कैंडी बूया कैंडी टोकन है। इस टोकन का यूज करके आप यहाँ पे गेम प्ले कर सकते हो और इस गेम प्ले को इस गेम प्ले को करने के बाद आपको यहाँ पे बूया क्रोन टोकन मिलता है, जो आप यहाँ पे एक्सचेंज स्टोर में एक्सचेंज कर सकते हो। यहाँ पे आपको बहुत सारे टोकन की ज़रूरत पड़ेगी, तभी जाके आप रिवॉर्ड एक्सचेंज कर सकते हो, ठीक है। पहली चीज़ आप यहाँ पे ये वाला गेम प्ले करके बूया क्रोन टोकन ले सकते हो एंड दूसरी चीज़ आप यहाँ पे चेक इन पे क्लिक करके भी आप यहाँ पे बूया क्रोन टोकन ले सकते हो। उसी के साथ यहाँ पे इस वाले गेम प्ले को करने के लिए आपको ये वाला टोकन मिल चाहिए, बूया कैंडी टोकन चाहिए, तो वो टोकन आपको कैसे मिलेगा वो भी आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे ये वाला EVENT कंप्लीट करेंगे। यहाँ पे आपको चार फ्लिप करने, देखो जैसे मैं कर रहा हूँ, आपको चार फ्लिप करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाला फ्लिप कर दिया एंड चार फ्लिप करने के बाद आपको कोई भी एक रो सिलेक्ट करनी है, ठीक है। एक रो सिलेक्ट करने के बाद एक सेकंड रुक जाओ गाइज, यहाँ पे मैं एक स्क्रीनशॉट ले लूँ। तो यहाँ पे आपको कंफर्म कर देना है, कोई भी देखो आपको एक रो सिलेक्ट करने के बाद कंफर्म कर देना है। तो मैं यहाँ पे कंफर्म करूँगा एंड मुझे मिल चुके हैं कुछ टोकन, ठीक है। यहाँ पे मुझे पंद्रह टोकन मिल चुके हैं। कॉन्ग्रेचुलेशन ये क्या था भाई, कॉन्ग्रेचुलेशन ऑब्टेन 15 टोकन, ठीक है, मुझे 15 टोकन मिल चुके हैं। अभी यहाँ पे चलेंगे हम बूया गो पे, ये वाला EVENT आपको कंप्लीट करके दिखा देता हूँ। स्टार्ट गेम पे क्लिक करेंगे, जैसे हम स्टार्ट गेम पर क्लिक करेंगे गाइस देखो इसमें करना क्या होता है, इसमें हमारा जो प्लेयर है उसे हमें एनिमी से बचा के बॉक्स तक लेके जाना होता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर दूंगा, यहाँ पे क्लिक करने के बाद मैं बॉक्स पे आऊँगा, ठीक है, बॉक्स पे आ गया एंड वापस से हमें बॉक्स पे आना है। तो ऐसे ही हमें सर्कल छोटा होता जाएगा और हमें टोकन मिल जाएंगे। देखो आप देख सकते हो हमें 4 टोकन मिल चुके हैं, हमारे पास 28 टोकन हो चुके हैं, ठीक है। अभी वापस से हमें बॉक्स तक जाना है, तो यहाँ पे ये भी सर्कल में आ रहा है एंड ये भी सर्कल में आ रहा है, तो यहाँ पे आएंगे, उसके बाद यहाँ पे बॉक्स पे आएंगे, ठीक है। आपको एनिमी से बचाने के बाद यहाँ पे सर्कल के अंदर रहना है एंड यहाँ पे बूया तक आपको जाना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम बूया तक आ गए, ठीक है। गाइस देखो हमें टोटल मिल चुके हैं 11 टोकन, यहाँ पे आप देख सकते हो कॉन्ग्रेचुलेसन 11 टोकन मिल चुके हैं। एंड अब सबसे इम्पोर्टेंट बात देखो, अगर आप इसे स्टार्ट करना चाहोगे तो उसके लिए आपको चाहिए टोकन एंड आप कल इसे स्टार्ट कर सकते हो। तो ये वाला टोकन आपको चाहिए बूया कैंडी टोकन। तो ये टोकन आपको गेम के अंदर मैप में पड़ा हुआ कहीं पर भी मिल जाएगा। जैसा कि आपको पता है कहीं पर भी कोई भी टोकन पड़ा हुआ मिल जाता है जब भी कोई EVENT आता है। तो यहाँ पे ये वाला टोकन आपको कहीं पे भी पड़ा हुआ मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो बूया क्रोन टोकन हमने कलेक्ट कर लिए। बूया टोकन कलेक्ट करने के बाद अभी हमें इन टोकन को एक्सचेंज करना है। अब हम रिवॉर्ड एक्सचेंज कैसे करेंगे गाइस, देखो यहाँ पे एक चीज़ दिखा तो आपको यहाँ पे लीडर बोर्ड दिखेगा। लीडर बोर्ड दिखेगा तो यहाँ पे अगर आप एक बूया करते हो तो एक बूया काउंट होता है। तो यहाँ पे अगर 10 बिलियन बूया ग्लोबल हो जाते हैं, यानी कि इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल तीनों कंट्री के जितने भी प्लेयर्स हैं मिला के अगर 10 बिलियन बूया कर देते हैं तो यहाँ पे हमारा पहले टैब के जितने भी रिवॉर्ड्स है वो अनलॉक हो जाएंगे। एंड यहाँ पे अगर 20 बिलियन बूया होते हैं तो आपको बैकपैक लूट बॉक्स पैराशूट मिल जाएगा, और अगर 30 बिलियन बूया होते हैं तो आपको फीमेल का कॉस्ट्यूम बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा, ठीक है। I hope guys मैंने आपको पूरी की पूरी डिटेल्स इस EVENT की आपको दे दी एंड मैं भी आपका कोई भी डाउट्स नहीं होगा। अगर आपका अब भी कोई डाउट्स है तो नीचे comment सेक्शन में comment कर देना। एंड हाँ गाइस, बहुत सारे लोग comment कर देते मेरी पहली वीडियो में कि भाई आपको क्रिकेट का बंडल कैसे मिला। गाइस वो सिंगापुर सर्वर था, इंडियन सर्वर नहीं था। एंड सिंगापुर सर्वर में लक रॉयल के अंदर क्रिकेट का बंडल चल रहा है गोल्ड रॉयल के अंदर, ठीक है। गोल्ड रॉयल के अंदर क्रिकेट का बंडल चल रहा है जहाँ पे मैंने उसे निकाला हुआ है। एंड इन इंडियन सर्वर में अगर इंस्टाग्राम पे 6 मिलियन फॉलोवर हो जाते हैं तो हमें सबको फ्री में मिलेगा। लेकिन गाइज वो इम्पॉसिबल है, कभी भी 6 मिलियन फॉलोवर नहीं होंगे इंस्टाग्राम पे इंडियन FREE FIRE ऑफिशियल के मैं भी आने वाले टाइम में हो सकते हैं, लेकिन अभी नहीं होंगे, एक दो महीने में भी नहीं हो सकते, क्योंकि इंडियन FREE FIRE ऑफिशियल का जो इंस्टाग्राम पेज है वहाँ पे एक मिलियन फॉलोवर थे और उन्होंने अभी साढ़े चार मिलियन फॉलोवर कर लिए, तो अभी बंदों को गुस्सा आ रहा है। तो हो सकता है कि इंडियन सर्वर में किसी डायमंड EVENT में आपको क्रिकेट कॉस्ट्यूम देखने को मिलेगा। एंड एक चीज़ बता दूँ, रेयर बंडल नहीं है, तो अगर डायमंड में आता है तो आप निकालने की कोशिश मत करना, और मैं आपको मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगा, रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप उसे डायमंड में निकालने की कोशिश करो। और बस इतनी बात है कि वो वहाँ पे सिंगापुर सर्वर है और वो मुझे गोल्ड रॉयल से फ्री में मिला है, ठीक है। तो I hope like this video and don't forget to subscribe. तो चलो यार, बाय बाय।